ये गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल केर्टर मिनाक्षी मैं मिनाक्षी और फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना सिखाऊंगी इसमें मैंने टॉप पजामी और कैप बना कर तेयार की है ये सभी चीजे मैं आपको इसी वीडियो में ब संदो ये पोशाक बनाना बहुत आसान है और बहुत इजी वे मैं आपको इसे बनाना सिखाऊंगी तो फ्रेंड्स अगर आप ये पोशाक बनाना सीखना चाहते हैं तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के स्टार्टिंग से आइन तक और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूं कि अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल इकन को प्रेस करके और क्लिक करना पिल्कुल नहीं भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियो को नटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप मुझे इंस्टराग्रांग पर भी फोलो करते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकांट का लेंक आपको description box में मिल जाएगा तो friends देरिने करते हैं वीडियो को स्टाट करते हैं और सिखते हैं यह beautiful पुशाक बनाना तो यह देखे फ्रेंड्स उस पुशाक को बनाने के लिए सबसे पहले हम पिंक कलर की उनसे एक लूप बना कर त्यार कर लेंगे यह पुशाक हम दो और तीन नंबर के कानजी के लिए बना रहे हैं तो इसमें हम तेरे चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे और तेरे चेन बनाने के बाद तीन चेन और बना लेंगे एक, दो, तीन, अब हम इन तीन चेन को स्किप करके चोथी चेन में एक बार डबल कोशे बनाएंगे यह दिखे इस तरीके से अब नेक्स्ट चेन में एक बार बना लेंगे तो अब सभी चेन में एक एक बाड़ अबल कोश्य बनाते हुए हम यह राउंड कम्प्लीट कर लेंगे तो यह देखे इस तरीके से मैंने यह लाइन कम्प्लीट कर ली है अब हम यहाँ पर दूसरे कलर की उन अटेच करेंगे तो यह मैंने परपल कलर की उन ली है इससे पहले एक लूप बना लेंगे इस तरीके से कुरोशे हुक के अंदर डालेंगे इसको दागा छोटा कर लेंगे और इस चेन के बीच से ऐसे निकाल देंगे तो यह देखे धागया टच हो गया अब हम यहां पर दो चेन बना लेंगे एक दो तीन वर्क को टर्न करेंगे इसी चेन में एक बार डबल कोशे बना लेंगे अब नेक्स्ट चेन में दो बार डबल कोशे बनाएंगे और नेक्स्ट में तीन बार बना लेंगे एक दो तीन अब नेक्स्ट में दो बार तो अब हमें दो चेन में दो दो बार और तीसरी चेन में तीन बारडबल कोश्य बनाते हुए राइन कम्प्रीट करनी है तो यह देखे फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने यह round complete कर दिया है अब हम यहाँ पर तीन chain बना लेंगे work को turn करेंगे next chain में एक बार double crochet बनाएंगे अब हमें 5 chain में एक बार double crochet बनाना है तो यह देखे यह 2 double crochet बन गया है एक हमने जो यह 3 chain बनाई थी यह भी double crochet count होगा तो 1,2 और next में 3 next में 4 next में 5 5 double crochet बनाने के बाद अब हम यहाँ पर 1,2,3,4,5,6,6 chain skip करके 7 भी chain में एक बार double crochet बना लेंगे next chain में एक बार बनाएंगे अब हमें यहाँ पर 10 chain में एक एक बार double crochet बनाना है यहाँ पर यह 10 double crochet बनाने के बाद अब हम यहाँ पर 6 chain skip करके 7 भी chain में एक बार double crochet बनाएंगे और यहाँ corner पर 5 बार double crochet बना लेंगे तो चलिए इस तरीके से कर लेते हैं यह देखे इस तरीके से मैंने यह round complete कर लिया है, अब हम यहाँ पर pink color का धागा attach करेंगे, यह मैंने यहाँ से cut नहीं किया था, तो direct इसको उपर ले लेंगे, इस तरीके से, अब यहाँ पर तीन chain बनाएंगे, एक chain हम यह बना चुके हैं, दो, तीन, work को turn करेंगे, सभी chain में एक बार डबल कोशे बनाते हुए, यह line complete कर लेंगे, तो यह देखे, इस तरीके से, यह चोली बन कर तयार हो गई है, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर तीन chain बनानी है, एक, दो, तीन, तीन chain बनानी के बाद, इसी chain में एक बार डबल कोशे बना लेंगे, नेक्स्ट चेन म दो बार बना लेंगे, नेक्स्ट में दो बार बना लेंगे, नेक्स्ट में दो बार बना लेंगे, तो इसी तरीके से हर चेन में दो दो बार डबल कोशे बनाते हुए, यह line complete कर लेंगे, तो यह देखे, इस तरीके से मैंने यह round complete कर लिया है, अब हम यहाँ पर दूसरे कड करेंगे इसको हम पर कर लेते हैं इस तरीके से अब यह पर तीन बनाएंगे एक दो तीन को टर्ण करेंगे इसी चैन में एक बार ढबल कोश्य बना लेंगे नेक्स्ट चेन में एक बार बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में दो बार बनाएंगे, एक और ये दो अब हमें दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल कोशे बनाते हो, ये राउंड कम्प्लीट करना है तो यह देखे इस तरीके से मैंने ये राउंड भी कम्प्लीट कर दिया है अब हम यहाँ पर पिंक कलर अटेच करेंगे तो पहले हम यहाँ से इसको कट कर लेंगे और यहाँ पर नॉट लगा देंगे जिससे किये निकले न अब नॉट यहाँ पर लूप बनाएंगे और इसको यहाँ पर अटेच कर लेंगे यह देखे कर लेंगे और इस चेन के 20 से इसको निकाल लेंगे अब यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे एक दो और एक चेन हम अटेच करते हुए बना चुके हैं तो यह तीन चेन हो गई वर्क को टर्ण करेंगे और इसी chain में एक बार puff stitch बनाएंगे किस तरीके से बनानी है देखे करोशे hook के उपर धागा इस तरीके से लेंगे chain के अंदर डालेंगे loop लेंगे और धागे को थोड़ा लंबा करके रखेंगे तो ये एक बार किया इसी तरीके से दो बार इसी तरीके से तीन बार इसी तरीके से चार बार ये चार बार मैंने कर लिया आप इसे पांच बार भी कर सकते हैं अब इन सबी धागे को एक साथ निकाल देंगे इस तरीके से और chain बना कर इसको lock करेंगे और एक chain बना लेंगे अब ये देखे एक, दो, तीन तीसरी चेन में इसको सिंगल क्रोशय बनाकर अटेच कर देंगे इस तरीके से अब फिर से यहाँ पर हम तीन चेन बना लेंगे एक, दो, तीन और इसी के अंदर पॉफ स्टिच बनाएंगे इसी चेन के अंदर तो एक बार दो बार तीन बार चार बार सभी को एक साथ निकाल देंगे एक चेन बनाकर इसको लोग करेंगे और एक चेन और बना लेंगे अब ये देखे एक, दो, तीन तीसरी चेन में इसको सिंगल क्रोशय बनाकर अटेच कर देंगे तो इसी तरीके से हमें यह round पूरा complete करना है चलिए कर लेते हैं फिर दिखाते हैं कि क्या करना है तो यह देखे इस तरीके से मैंने यह round भी complete कर दिया है अब हमें क्या करना है अब हम इस पूरे की आउटलाइन करेंगे देखे यहां से यहां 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 और यहां तक आउटलाइन कर लेंगे तो चली करते हैं एक चेन बनाएंगे यहीं पर सिंगल कोशे बना लेंगे फिर नेक्स चेन में सिंगल कोशे बनाएंगे next में single crochet बनाएंगे सभी जगा पर single crochet बनाते हुए हम इसकी outline कर लेंगे तो यह देखे इस तरीके से मैंने सभी जगा की outline कर दी है अब यहाँ पर एक chain बना कर धगा कट कर लेंगे तो यह इस तरीके से टॉप बन कर तयार हो गई है यहाँ पर हम पीछे की side में चिट बटन लगा देंगे एक यहाँ लगाएंगे और एक यहाँ लगाएंगे और अब इसके लिए एक डौरी बना लेते हैं simple chain बना कर डौरी बनाएंगे पहले एक लूप बना लेंगे अब लंबी सी एक चेन बनाएंगे आएंगे कि यह देखिए मैंने 50 चेन की यह दोरी बना ली है यहाँ पर एक चेन बना कर यह धगा कट कर लेंगे अब हम इसको यहाँ पर लगाएंगे यह वाला जो पॉर्शन है जहाँ पर हमारी बोटी का एंड था वहाँ पर तो देखे किस तरी के से लगाना है यहाँ चैन में क्रोशे हो किस तरी के से डालेंगे और इस डॉरी को क्रोशे में ले लेंगे तो यह दिखे इस तरीके से मैंने यहाँ पर डॉरी भी लगा दी है अब हम इसके लिए पजामी बनाएंगे तो दो और तीन नंबर के कानजी के पजामी बनाने के लिए हम यहाँ पर बीस चैन बनाएंगे तो पहले हम एक लूप बना लेंगे लूप बनाने के बाद इसमें चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सतरे, अठारे, उननीस, बीस यह 20 चैन बनाने के बाद, अब हम यहाँ पर 3 चैन और बना लेंगे एक, दो, तीन, अब दो चैन स्किप करेंगे, तीसरी चैन में एक बार हाफ डवल कोशे मनाएंगे ये देखे ऐस तरीके से फिर नैक्स चैन में हाफ डवल कोशे मनाएंगे सभी chain में एक एक बार half double crochet बनाते हुए यह line complete कर लेंगे तो चलिए कर लेते हैं यह दिखे इस तरीके से line complete करने के बाद अब हम यहाँ पर 3 chain बना लेंगे 1, 2, 3 work को turn करेंगे अब सभी chain में एक एक बार double crochet बनाते हुए यह line complete कर लेंगे इस तरीके से line complete करने के बाद अब हम यहाँ पर 2 chain बनाएंगे 1, 2 work को turn करेंगे next chain में एक बार double crochet बना लेंगे next में एक बार बना लेंगे next में एक बार अब हमें यहाँ पर 11 chain में एक एक बार double crochet बना कर line complete करनी है तो यह दिखे यहाँ पर मैंने यह 11 double crochet बना ली है और इधर हमने 11 chain skip की है यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार है तो यह 11 chain मैंने ऐसे ही छोड़ दी है अब हमें क्या करना है यहाँ पर 2 chain बनानी है एक, दो, work को turn करना है next chain में एक बार half double crochet बनाना है अब यह line हम half double crochet बनाते हुए complete करेंगे सभी chain में एक बार half double crochet बना लेंगे और इसके बाद में एक line और हमें half double crochet बनाते हुए complete कर ली है तो चली कर लेते हैं फिर दिखाते हैं कि क्या करना है तो यह दिखिए सभी chain में एक एक बार half double crochet बनाते हुए मैंने यह line complete कर ली है अब हम यहाँ पर pink color का धाग अटेच करेंगे एक चेन और बना लेंगे एक चेन हमने यह अटेच करते हुए बना ली थी बर्क को टर्ण करेंगे और इस दागे को इसी तरीके से पकड़ के रखेंगे जिस्तिकी छूटे ना अब नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोश्य अपनाएंगे सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोश्य बनाते हुए यह लाइन कंप्लीट कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से मैंने यह एक पॉर्शन कम्प्रीट कर लिया है अब हमें क्या करना है यह वाले जो पॉर्शन हमने छोड़ा हुआ है इसको भी इसी तरीके से कम्प्रीट करेंगे पहले एक लाइन डबल कोशी के बनाएंगे फिर दो लाइन हाप डबल कोशी के बन मैंने ये दोनों portion बना कर त्यार कर लिए हैं अब हमें क्या करना है इसको इस तरीके से फॉल्ड करना है और फॉल्ड करने के बाद यहां से हम तीन लाइन तक इसकी स्टार्ट करेंगे यह देखे स्टार्टिंग में हमने यहां पर हाफ रबल कोशिय बनाए था तर उसके बाद में डबल कोशिय बनाए था उसके बाद में हाफ डबल कोशिय बनाए था तो यहां से हम सिलना स्टार्ट करेंगे यह मैंने सुई में सेम कलर कदाकर डाल लिया है इस तरीके से हम इसमें सुई को डालेंगे और ऐसे यहां से इसको सिल देंगे यहां से लास्ट तक सिलना है उपर की साइड में अब यहां से सिलने के बाद यहां नोट लगा कर हम यह दागा कट कर लेंगे और इसको इस तरीके से खोलेंगे और इसको खोलने के बाद यह देखे इस तरह की शेप में यह आ गया है पजामी की शेप में तो हम इसको यहां से यहां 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 तक सिलने के बाद अब इसको सीधा कर लेंगे यह देखे इस तरीके से यह पजामी बन कर तयार हो गई है अब हम यहां पर इसको बांधने के लिए एक डोरी लगा देंगे आप चाहें तो लास्टिक भी लगा सकते हैं डोरी बिल्कुल सेम प्रोसेस से बनाएंगे जैसे कि हमने टॉप के लिए बनाई थी तो चलिए डो कैप बनाने के लिए हम परपल कलर की उनसे एक लूप बना लेंगे और लूप बनाने के बाद यहां पर हम चार चेन बनाएंगे एक दो तीन चार फर्स्ट चेन में इसलिप स्टिक से स्कोटेच कर देंगे अब यहां पर दो चेन बनाएंगे एक दो और इस होल को यह जो होल बन गया है यहां पर इसको हाफ डबल कोशय करते हुए फील करेंगे यह देखे इस तरीके से इसको फील करने के बाद अब हम यहां पर जो हमने दो चेन बनाए थी उसकी सेकिंड चेन में स्लिप स्टिच बनाकर इसको टेच कर देंगे अब फिर से दो चेन बना लेंगे एक दो और इसी चेन में एक बार हाफ डबल कोशय करेंगे नेक्स्ट में दो बार करेंगे तो आप सभी चैन में दो बार हाफ रवल कोशा करते हुए हम यह राउं कम्प्लीट कर लिए तो यह देखे इस तरीके से मैंने यह राउं कम्प्लीट कर दिया है अब यह यहाँ पर हम एक चैन बनाएंगे next chain में single crochet करेंगे next में single crochet कर लेंगे sub में एक एक बार single crochet करते हुए ये round complete करेंगे और इसके बाद में दो line और हमें इसी तरीके से complete करनी है हर chain में एक एक बार single crochet बनाते हुए तो चलिए कर लेते हैं फिर बताते हैं कि क्या करना है तो यह देखिया हर चेन में दो-दोबा डबल कोशा करते हुए मैंने यह राउन कप्लीट कर लिया है अब हम इसको इस स्टाइडिंग में हमने यह तीन चेन बनाई थे इसकी थर्ड चेन में स्लिप स्टिच बनाकर अटैच कर देंगे अब इस दागे को अंदर के साइड में अड़ेस्ट कर देंगे तो यह देखी कैप भी बन करते है तो फ्रेंड सी अड्रेस बन करते है आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह ड्रेस और मेरे सिखाने का तरीका कैसा लगा वीडियो अगर पसंद आए और आपके लिए थोड़ी भी उस्फूल रही हो तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड फैमिल के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें और आगे भी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस करके और के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप क्रेटिंग औ हूँ